Hello friends, welcome to free की पाठशाला। तो आज हमारा लेक्चर है, कोई नया कंसेप्ट नहीं है इसमें। इसमें हम करेंगे कुछ पुराने सम, जैसे कि हमने कंपाउंड इंटरेस्ट हमारा कवर कर लिया है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट के मेरे पास कमेंट्स में काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि कंपाउंड इंटरेस्ट के सम करवा दो, या फिर एनुटी के सम करवा दो, या फिर एक्सरसाइज के आ, सम करवा दो, ठीक है ना। काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैं चुन के थोड़े सम करवा रहा हूँ एक्सरसाइज से, ठीक है। जो मुझे लग रहा है कि ये करवाने वाला है मैं उसे करवा रहा हूँ, जो मुझे ईजी लग रहा है वो मैं नहीं करवा रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज के सम मैं उठा रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास सम दिया गया है, find the compound interest reckoned annually for sixty five hundred at the rate of nine percent per annum for three years nine months, ठीक है ना। तो यहाँ पर मेरे पास दिया गया है कंपाउंडेड एनुअली सिक्सटी फाइव हंड्रेड के लिए नाइन परसेंट पे पर एनम है three years and nine months. तो टाइम पीरियड हमारे पास दिया गया है three years and nine month, ठीक है। तो मेरे पास सबसे पहले प्रिंसिपल दिया इतना, ठीक है ना। तो आगे मेरे पास रेट नाइन परसेंट का दे रखा है, नाइन परसेंट पर एनम, ठीक है ना। तो टाइम मेरे पास है यहाँ पे थ्री ईयर नाइन मंथ्स, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन मेरे पास दे रखी है। तो इसे सॉल्व कैसे करेंगे, जैसे हमारे पास कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए, जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है। तो वैसे ही इसमें लगाएंगे, वैसे करके ही इसमें लगाएंगे, बट थोड़ी प्रॉब्लम ये होगी कि ये नाइन मंथ्स के लिए अलग से एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, ठीक है। जैसे पहले हमारे पास दिया होता था three years, four years, five years, ten years, ठीक है। तो उसके लिए हम सिंपली एक फॉर्मूला हमें पता था वो हम लगा लेते थे, बट इसमें क्या आ गया, three years and nine months, और निकालना भी कंपाउंडेड एनुअली है, तो इसीलिए इस पोर्शन के लिए अलग से एक फॉर्मूला लगेगा, ठीक है ना। बाकी सेम रहेगा, बाकी कोई भी चेंज नहीं आएगा। तो यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट हमें निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकाल लेंगे अमाउंट, कि हमारी अमाउंट कितनी बनती है। तो अमाउंट is equals to इसकी पावर एन, ठीक है। और एक्स्ट्रा एक फॉर्मूला यहां पे लग जाएगा आर, ये तो आर रेट हो गया यही, ठीक है, इनटू ये वाला मंथ अपॉन इसके ट्वेल्व, ठीक है। हंड्रेड तो आएगा ही, एम के नीचे यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। तो ये नाइन और ये एम सेम है, ठीक है ना। एम मतलब month is equals to nine, N is equals to three, N क्या है ईयर, एम क्या है मंथ, ठीक है ना। तो यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज। तो अब इसको सोल्व करना है, तो इसके लिए हमारे पास पी दिया गया है sixty five hundred, one plus R nine percent, N कितना है थ्री इयर्स, यहाँ पे फिर आर कितना nine into nine upon twelve hundred, ठीक है। इसको सॉल्व करना है, तो यहां पे मेरे पास आ जाएगा sixty five hundred one point zero nine की पावर थ्री, और यहां पे मेरे पास आएगा इतना, ठीक है ना। तो ये मेरे पास आ गया। तो अब क्या करना है, इसे कैलकुलेटर पे यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास अमाउंट आ गई, that amount is equals to eight nine eight five point six eight, ठीक है। तो अगर इसे लिखना हो तो हम लिख सकते हैं एट नाइन एट सिक्स, ठीक है। तो अब निकालना है कंपाउंड इंटरेस्ट। तो कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने के लिए हमारे पास आएगा अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। तो अमाउंट हमारे पास माइनस प्रिंसिपल, तो यहाँ पे मेरे पास आया, ठीक है। तो इतना अमाउंट हमारा क्या आ गया कंपाउंड इंटरेस्ट का। तो ऐसे करके ये अगर मंथ्स का आ जाए और यहाँ पे एनुअली लिखा हो तो उसे हम सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए अलग से एक फॉर्मूला लगेगा, जैसे मैंने लगाया one plus R into M, ठीक है ना। M denotes the month and N denotes the years, ठीक है ना। तो एन के लिए वो सेम लग गया, अलग से लग गया, और एम के लिए ये अलग से लग गया, ठीक है ना। तो ऐसे करके अलग से लगा के पहले अमाउंट निकाल लेना, अमाउंट निकालने के बाद यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल लेना। यहाँ पे हमारे पास सेकंड सम दिया गया है, find out the compound interest on eighty thousand for the three years, ठीक है ना। यहाँ पे पीरियड हमारे पास थ्री इयर्स they दिया, बट यहाँ पे क्या किया उन्होंने थ्री इयर्स के लिए अलग अलग रेट दे दिए, जैसे कि फर्स्ट के लिए ये, सेकंड के लिए ये और थर्ड के लिए ये, ठीक है ना। कि हमारा वो रेट था वो चेंज होता गया, इंक्रीजिंग होता गया, फोर से फाइव हो गया और फाइव से इसके बाद टेन हो गया, ठीक है। तो करना क्या इसमें, करना वही सारा कुछ है जैसे हमने कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने के लिए सबसे पहले हम निकालेंगे अमाउंट, ठीक है। तो अमाउंट उसके लिए हमारा हो गया प्रिंसिपल, ठीक है। फर्दर यहाँ पे इन सारे रेट्स को अप्लाई करके एक एक साल के लिए अप्लाई कर देना है। जैसे कि वन प्लस, सबसे पहले इसको मैं मान लूंगा आर वन, तो यहाँ पे आर वन अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो उसका एन एन कितना है, एक साल, तो फिर भी एन लिखोगे एन वन, ठीक है ना। तो यहाँ पे one plus R two, R two किसके लिए, फाइव परसेंट के लिए, अपॉन हंड्रेड, यहाँ पे एन टू इस सेकंड ईयर के लिए, ठीक है ना। यहाँ पे one plus R three upon hundred and ऊपर एन थ्री, ओके। तो प्रिंसिपल हमारा दे रखा है इन्होंने एटी थाउजेंड और यहाँ पे आर वन हमारा फोर परसेंट, एन एक साल के लिए, फिर फाइव परसेंट यहाँ पे भी एक साल के लिए, और फिर टेन परसेंट के हिसाब से एक साल के लिए। तो निकालने के लिए इसकी सारी कैलकुलेशन कर लोगे। यहाँ पे मेरे पास आएगा one point zero four, one point zero five, one point one, ठीक है। तो इसको कैलकुलेटर पे आप सॉल्व कर लो।
तो यहाँ पे कैलकुलेशन करने के बाद मेरे पास amount I nine six zero nine six, ठीक है ना। तो अब क्या करना है, कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना काफी इजी है कि हम अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस करेंगे तो यहाँ पे आएगा इतना माइनस एटी थाउजेंड, तो यहाँ पे मेरे पास आ गया sixteen thousand and ninety six, ठीक है। ये क्या आ गया मेरा कंपाउंड इंटरेस्ट निकल के आया इन थ्री रिस्पेक्टिव ईयर्स के लिए जिनका परसेंटेज रेट, जिनका रेट ऑफ इंटरेस्ट रिस्पेक्टिवली था four percent, five percent and ten percent, ठीक है ना। तो उसके लिए हमने निकाला। तो यहाँ पे हमारे पास नेक्स्ट टर्म है find the present value of twelve thousand after five years if the rate of interest is twelve and half percent, ठीक है। तो यहाँ पे जो ट्वेल्व थाउजेंड दे रखा है, ये हमें फिगर दे रखी है कि अगर मैंने यहाँ पर कुछ अमाउंट लगाई, ठीक है, तो वो ट्वेल्व थाउजेंड हो गया, ट्वेल्व थाउजेंड हो गया आफ्टर the five years किस परसेंटेज पे, ट्वेल्व एंड हाफ परसेंटेज पे, ठीक है ना। वो पांच साल के बाद मेरा बारह हजार बन गया किस परसेंटेज पे, इस परसेंटेज पे। तो उसकी ये प्रेजेंट वैल्यू पूछ रहे हैं कि ये बारह हजार की यहाँ पे वैल्यू कितनी है इस जीरो पीरियड में, मतलब जो स्टार्टिंग पीरियड था, बिगिनिंग पीरियड था, वहां पे उसकी वैल्यू कितनी है, ठीक है। इसकी वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास हम इसको यूज करेंगे, ठीक है। तो ये जो हमारा यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है, ठीक है, ये हमारा यहाँ पे क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो इसको हम यूज करेंगे एज अ डिस्काउंटिंग रेट। तो ये हमारा हो गया twenty five by two percent, ठीक है। तो ये एज अ डिस्काउंटिंग रेट हमने यूज किया। डिस्काउंटिंग रेट इसीलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि ये हमारा ट्वेल्व थाउजेंड इन फ्यूचर है और हमने निकालना है प्रेजेंट में। तो प्रेजेंट के लिए हमारे पास एक टेक्निक है जिसे हम कहते हैं डिस्काउंटिंग टेक्निक। तो उस टेक्निक का यूज करके इसको प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट किया जाता है। तो प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए हमने रेट यूज किया ये वाला, और ये टेक्निक है डिस्काउंटिंग टेक्निक, और हम इसे सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर पे। सबसे पहले देख लीजिए करना क्या है। यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला है that the present value is equals to future value का, यहाँ पे हमने निकालना है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, ठीक है। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर जिसमें हमने निकालना है इतने परसेंट के लिए फाइव इयर्स के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर आएगा, प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला है यहाँ पे one upon one plus R की पावर एन। तो यहाँ पे अगर मैं भरूं तो वन प्लस are मेरा आ गया ये वाला, ठीक है, नीचे हंड्रेड वही रहेगा और उसकी पावर फाइव। तो इसको सॉल्व करने के लिए कैलकुलेटर पे सॉल्व करेंगे, जैसे कि यहाँ पे इसको अंदर सॉल्व करने पर एल सी एम करके, ठीक है ना, ये मेरा आया one point one two five, तो इसको मैं यूज करूंगा वन डिवाइड बाई, ये मेरा आ गया one divide by one point one two five, इसका पावर फाइव, ठीक है। तो करना क्या है, one divide by one point one two five, इसको फाइव टाइम्स, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो इस तरह करना है। तो अब ये मेरे पास आ गया zero point five five four nine, ठीक है। तो इतना आ गया, इतना मैंने नोट डाउन कर लिया। तो यहाँ पे ये तो निकल के आ गया। फ्यूचर वैल्यू कितनी थी, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है। प्रेजेंट वैल्यू के लिए हमारे पास फ्यूचर वैल्यू कितनी दे रखी है, फ्यूचर वैल्यू है हमारी ट्वेल्व थाउजेंड। मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो मेरे पास यहाँ पे निकल के आएगा, तो ये हमारे पास जो अमाउंट आ गई, ठीक है, sixty six hundred and fifty eight, ये हमारे पास प्रेजेंट वैल्यू है इस ट्वेल्व थाउजेंड की, जो कि पाँच साल के बाद था, ठीक है ना। तो वो अगर प्रेजेंट में देखें तो प्रेजेंट में कितना है, six thousand six hundred and fifty eight, ठीक है। ये किस लिए हुआ, ये प्राइस इंक्रीमेंट की वजह से हुआ, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं देखूं हर एक साल कुछ ना कुछ प्राइस इंक्रीमेंट होता रहा, ठीक है। तो उस वजह से यहां पर भी कुछ हुआ, ठीक है। तो उस वजह से मैं कह सकता हूं कि आज के इतने, आज की इतनी वैल्यू पांच साल के बाद इतने के इक्वल है, ठीक है। ये दोनों इक्वल अमाउंट्स हैं, ठीक है। आज का इतना और पांच साल के बाद इतना, ये इक्वल है, ठीक है, इसमें कोई फर्क नहीं है। ये खर्च करने पे जो सामान आएगा वो इसको खर्च करने से पांच साल बाद सामान आ जाएगा, ठीक है ना, कि इसमें जो आएगा वही इसमें आएगा, ठीक है ना। समझ आ गया ना कि इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू सेम है, कोई फर्क नहीं है, बट फर्क इतना है कि पांच साल का गैप है बीच में, ठीक है ना। तो आगे हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन है, पर्सन रिसीव्स, ठीक है, four thousand eight hundred and eighty two rupees as a compound interest by depositing a certain sum in ten percent, ठीक है। तो टेन परसेंट पे उसने डिपॉजिट किया fix deposit account for the five years, तो पाँच साल के लिए उसने डिपॉजिट किया है। Determine the sum deposited by him, कि उसने कितना अमाउंट डिपॉजिट किया, उसमें उसे मिला कितना एज अ कंपाउंड इंटरेस्ट, उसे ये अमाउंट मिली है। तो हमारे पास यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट मेंशन किया गया, टाइम पीरियड मेंशन किया गया एंड रेट मेंशन किया गया, ठीक है। तो हमें निकालना क्या है, हमें प्रिंसिपल निकालना है कि कितनी अमाउंट हमने उसमें लगाई, ठीक है, तो वो हमें निकालना है। तो वो निकालने के लिए सिंपली हम हमारा फॉर्मूला पुट करेंगे, उसमें हमारे पास है ठीक है, माइनस वन। तो आपको पता है ये कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए हमारा फॉर्मूला है, तो इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट हमें पता है, P हमें फाइंड आउट करना है जो कि है प्रिंसिपल, वन प्लस are हमें दिया गया है टेन परसेंट और एन हमारे पास क्या है फाइव ईयर्स की, ठीक है, तो माइनस वन। तो इसमें आपको पता चल गया ना कि वो कह रहे हैं कंपाउंड इंटरेस्ट इतना मिला, डिपॉजिट किया कुछ सम, कुछ सम सर्टन सम, ठीक है, नहीं पता प्रिंसिपल, ठीक है, तो वो प्रिंसिपल हो गया। किस रेट पे, टेन परसेंट पे फिक्स डिपॉजिट था, एफ डी थी on account for five years, ठीक है, पांच साल के लिए हमने एफ डी करवाई। Determine the sum deposited by him, कि कितने की एफ डी करवाई, ठीक है, वो निकालना है। वो निकालने के लिए पी हमारे पास यहाँ पे बच गया। तो आगे कैलकुलेशन फर्दर करेंगे तो हमारे पास आएगा यहाँ पे वन पॉइंट वन इसकी पावर फाइव, ठीक है। तो अब क्या करना है, इसको सॉल्व कर लेना है। सॉल्व करने के बाद हमारे पास आएगा, तो यहाँ पे हमारे पास आ गया इतना, तो इसे फर्दर सॉल्व करोगे तो हमारे पास आएगा P is equals to, यहाँ पे इसकी डिवाइड में चला जाएगा तो आएगा zero point six one zero five, ठीक है। तो इसे सॉल्व करने पे मेरे पास आया point six one zero five, तो इसको सॉल्व करने के बाद आया seven nine nine six point seven two, ठीक है। तो ये मेरे पास आ रहा है, इसको हम लिख सकते हैं और seven nine nine seven approx, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, कंपाउंड इंटरेस्ट का वो आंसर आ गया, प्रिंसिपल निकल के आया कि हमने इतनी अमाउंट इन्वेस्ट की होगी वहां पे, ठीक है, जिस पे हमें कंपाउंड इंटरेस्ट इतना मिला, ठीक है, पांच साल के बाद दस परसेंट के हिसाब से, ठीक है। तो वो सम डिपॉजिटेड हमारा यहाँ पे आ गया। अगर टोटल अमाउंट पूछते हैं तो इस प्रिंसिपल में उस कंपाउंड इंटरेस्ट को ऐड कर देना, हमारे पास टोटल अमाउंट आ जाएगी। तो नेक्स्ट हम हमारा क्वेश्चन नंबर इक्कीस, इसमें कहते हैं डिवाइड करो पांच लाख बीस हजार चार सौ को बिटवीन रमेश एंड सुरेश, ठीक है। तो किस तरह डिवाइड करना है, इन सच अ वे, इस तरह डिवाइड करो that amounts that Ramesh received in two years and Suresh received in four years are equal, कि जो अमाउंट रमेश दो साल के बाद रिसीव करेगा और जो अमाउंट सुरेश चार साल के बाद रिसीव करेगा वो दोनों इक्वल होंगी, ठीक है, उसमें कोई फर्क नहीं होगा। When the interest is four percent per annum compounded annually, तो ये फोर परसेंट पर एनम का जो कंपाउंडेड एनुअली हमारे पास इंटरेस्ट दे रखा है ये दोनों के लिए है, ठीक है ना, रमेश के लिए भी सुरेश के लिए भी। तो सबसे पहले हमारे पास अगर मैं लेट करूं रमेश का, तो मैं मान लूंगा यहाँ पे let Invested amount is equals to X, ठीक है, कि रमेश के लिए एक्स है तो यहां पे मेरे पास है सुरेश, तो सुरेश के लिए लेट करूंगा, लेट इन्वेस्टेड अमाउंट। अब देखो इसके लिए मैंने एक्स लेट किया तो टोटल मेरे पास था पांच बीस चार सौ, तो उसमें से उस एक्स को माइनस कर दूंगा तो बाकी इसका बच जाएगा, ठीक है, बाकी सुरेश का आ जाएगा, एक्स रमेश का आ जाएगा। अगर इन दोनों का टोटल करूंगा तो यही अमाउंट मेरे पास निकल के आएगी, ठीक है। तो अब इनकी इन्वेस्टमेंट होगी। अब आपको पता है कि रमेश का जब निकालना है तो एक्स परसेंट एक्स की वैल्यू से निकालना है, ठीक है। ये एक्स क्या है, इसका प्रिंसिपल, ये क्या है, ये सुरेश का प्रिंसिपल, ठीक है ना। इसी तरह इनकी रेट दे रखा है, रेट हमारे पास है फोर परसेंट पर एनम के हिसाब से, और ईयर ईयर रमेश के, जब रमेश की बात कर रहे हैं तो ईयर है टू ईयर, जब सुरेश की बात कर रहे हैं तो ईयर है फोर इयर्स, ठीक है। तो सॉल्व करने के लिए क्या करना है कि उन्होंने बताया कितनी कितनी अमाउंट अमाउंट मिलेगी, ठीक है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं बता रहे, अमाउंट मिलेगी रमेश को, वो इक्वल होगी सुरेश के। तो यहां पे रमेश को जो अमाउंट मिलेगी, amount of Ramesh is equals to amount of Suresh. तो अमाउंट ऑफ रमेश कैसे निकालोगे, वैसे ही फॉर्मूला लगाओगे अमाउंट का is equals to, सबसे पहले प्रिंसिपल, यहां पे एन, ठीक है, एन किसके लिए, रमेश के लिए, तो इक्वल है ये एन, ठीक है। तो इन दोनों को मैंने क्या किया, इक्वल कर दिया। तो यहां पे पी कितनी है in case of Ramesh, X one plus rate same रहेगा फोर परसेंट का, और एन मेरे पास दो साल के लिए, यहां पर कितनी है, रेट कितना फोर परसेंट का, और एन कितना फोर, ठीक है। तो अब क्या इसका सोल्यूशन कर लेना है, तो वन पॉइंट जीरो फोर की पावर टू, इधर ये ऐसे ही रहेगा, यहां पर भी वन पॉइंट जीरो फोर की पावर फोर, ठीक है। तो इनका सोल्यूशन करके मैं देख लेता हूं। तो यहां पे मेरे पास आ गया one point zero eight one six, यहां पे आएगा One point one six nine eight, ठीक है। मैं इतने डिजिट ले लेता हूँ, ठीक है। तो one point one six nine eight, okay. तो यहाँ पे अब क्या करना है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करवाना है। इसको क्या करना है, इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है, या फिर आप क्या कर सकते हो, ये मल्टीप्लाई में है, इधर आप डिवाइड में लेके आ सकते हो, आप कुछ भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। मान लो मैं इधर डिवाइड में लेके आया तो यहाँ पे मेरे पास बनेगा, ठीक है, इतना हो गया ना। चाहे उधर डिवाइड में ले जाओ, ऐसे कर लो, x इधर ही रख लो, उधर डिवाइड में ले जाओ, इधर डिवाइड में यहाँ पे आएगा one point zero eight one six, ठीक है। तो ऐसे करके ये यहाँ पे आ गया। तो अब इसको सॉल्व कर लेना है। तो इसको सॉल्व करने के बाद मेरे पास आया one point zero eight one five, ठीक है। तो अब क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई कर लेना है इस फिगर से, इधर x ही रहेगा। तो यहाँ पे सारा सोल्यूशन करने के बाद मेरे पास x की वैल्यू निकल के आई है दो लाख सत्तर हजार तीन सौ अठासी रुपए, ठीक है। तो इसमें थोड़ा फर्क हो सकता है क्योंकि आ, हमने कुछ पॉइंट्स पीछे छोड़ दिए थे, ठीक है। अगर उन पॉइंट्स को भी कवर करते चलेंगे तो ये पीछे ठीक आ जाएगा, ओके। तो यहाँ पे इसकी इतनी फिगर आई, मतलब रमेश ने कितना इन्वेस्ट किया, रमेश पे कितना इन्वेस्ट हुआ है, इतना। तो यहाँ पे सुरेश का निकाल लेंगे, ये तो है रमेश का, ठीक है। इसी तरह सुरेश सुरेश का हमारे पास, तो ये हमारे पास अमाउंट आ गई सुरेश की, तो इतना अमाउंट सुरेश पे इन्वेस्ट हुआ है, ठीक है। तो इतना सुरेश पे, उतना रमेश पे, ठीक है ना। तो इस तरह इनका जो अमाउंट है वो सिमिलर आ रहा है, ठीक है ना। इनको जो इंटरेस्ट वगैरह मिलके प्रिंसिपल प्लस अमाउंट होके, प्रिंसिपल प्लस कंपाउंड इंटरेस्ट होके जो अमाउंट बन रहा है वो सेम बन रहा है इन दोनों का। तो यहाँ पे हमारे पास है twenty second sum. Twenty second sum में हमारे पास क्या है, Sunita borrowed sum of money and clear the loan by paying इतना, ठीक है। तो यहाँ पे three thousand four hundred fifty rupees first installment pay कर दी गई at the end of the first year, ठीक है। तो मान लो यहाँ पर जीरो पीरियड जीरो पीरियड के बाद मैंने यहाँ पे कुछ अमाउंट बोरो की और फर्स्ट ईयर के एंड में, ये फर्स्ट ईयर के एंड है, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इतना पे कर दिया।
अब इतना पे किया तो आगे कहते हैं इसने six thousand three hundred rupees at the end of the second year, तो सेकंड ईयर ये रहा इसका एंड, यहाँ पे इसने इतना पे कर दिया, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर के एंड में इसके पास होंगे तो इसने पे कर दिया, यहाँ पर इतने थे तो ये पे कर दिया, ठीक है। तो ये दो इंस्टॉलमेंट्स पे करने के बाद, ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट और ये सेकंड इंस्टॉलमेंट, ये पे करने के बाद इसका जो भी अमाउंट बोरो किया हुआ था वो पूरा हो गया, ठीक है। वो अमाउंट जो बोरो किया था वो इसने rate five percent per annum पे बोरो किया था। तो ये पूछ रहे हैं कि वो अमाउंट कितना बोरो किया था, कि यहाँ पे पी कितना है, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास क्या है, हम लगाएंगे हमारी डिस्काउंटिंग टेक्निक, ठीक है ना। तो डिस्काउंटिंग टेक्निक के जरिए यहां पे हम निकालेंगे। इसके लिए हमारे पास एक तो होगा हमारा डिस्काउंटिंग रेट जो कि हमारे पास दिया गया है फाइव परसेंट, क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास दिया जाता है उसी को हम डिस्काउंटिंग रेट मानते हैं और उससे सम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहां पर फॉर्मूला क्या है कि ये फ्यूचर वैल्यू होगी, फर्स्ट ईयर के एंड में है ये फ्यूचर वैल्यू है, और प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है मतलब उसे जीरो पीरियड में लेके आना है। ये प्रेजेंट वैल्यू होगी, ये फ्यूचर वैल्यू है, ये हमारे पास है future sorry future value one, ये है फ्यूचर वैल्यू टू। यहां पर निकालेंगे प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है ना। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है कि present value is equals to future value into present value factor किस पे, कि सबसे पहले अगर इस अमाउंट के लिए निकाल रहे हैं थ्री फोर फाइव जीरो के लिए निकाल रहे हैं तो ये फर्स्ट ईयर के एंड पे है, तो ये निकालेंगे फाइव परसेंट के हिसाब से एक साल के लिए, ठीक है। तो यहां पे मेरे पास फ्यूचर वैल्यू कितनी, ये रही। तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कैसे निकालना होता है मैंने आपको बताया, ये होता है one upon one plus rate कितना है फाइव परसेंट, ठीक है ना। तो फाइव अपॉन हंड्रेड ऐसे आ गया, तो इसकी पावर एन, एन कितनी है यहाँ पे वन, तो इस तरह। तो इसको अब सॉल्व कर लेना है। सॉल्व करने के बाद हमारे पास आएगा, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो निकल गया कि एक साल के एंड में जो हमारे पास अमाउंट थी उसकी हमने प्रेजेंट वैल्यू निकाल ली। अब जो ये हमारे पास दो साल के बाद अमाउंट दे रखी है, ये फ्यूचर वैल्यू दे रखी है, इसकी भी हम प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे कि हम इसको तो प्रेजेंट वैल्यू में लेके जा चुके हैं और जब लेके गए तो इसका कितना बन गया, ये बन गया, ठीक है ना। तो ये हमारे पास आंसर इसका आ गया। तो अब इसी तरह सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड को भी इस प्रेजेंट वैल्यू में लेके जाएंगे, ठीक है। क्या कि इस जीरो पीरियड में दो साल के बाद जो अमाउंट बनी इस जीरो पीरियड में उसकी वैल्यू कितनी है वो निकालने के लिए फ्यूचर वैल्यू कितनी, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर जब निकालना है तो वन अपॉन सेम are कितना फाइव परसेंट, बट अब एन कितना है दो साल के लिए, क्योंकि यहाँ पे दो साल के बाद दिया गया है, ठीक है। तो अब इसे निकालना है अगर, तो यहाँ पे सॉल्व करने के बाद मेरे पास आया five seven one four point two nine, ठीक है। तो ये अमाउंट आ गई। तो अब क्या करना है कि ये अमाउंट भी जीरो पीरियड में है, ये अमाउंट भी जीरो पीरियड में है, ठीक है। तो अगर हम इस अमाउंट को और इस अमाउंट को ऐड कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमने बोरो कितना किया था, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, अमाउंट बोरोड, तो मेरे पास यहाँ पे निकल के आता है नाइन थाउजेंड, ठीक है, कि मैंने नाइन थाउजेंड रुपी बोरो किए थे स्टार्टिंग में, ठीक है। तो उसे बोरो करके मैंने फाइव परसेंट लगाया, फाइव परसेंट लगा के पहले साल के एंड में इतना पे कर दिया और सेकंड के आ, साल के एंड में इतना पे कर दिया, और मेरा जो बोरिंग अमाउंट था सारा कंप्लीट हो गया, ठीक है, सारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे प्रेजेंट वैल्यू की मदद से, ठीक है। ये मैंने इसीलिए किया क्योंकि ये वे है जो वो इजी है, ठीक है ना, काफी आसानी से निकल जाता है। बट आपको ये पता होना चाहिए present value, future value into present value factor, ठीक है। काफी आसान है। फ्यूचर वैल्यू में ये अमाउंट पड़ी है, इसे प्रेजेंट वैल्यू में ले गए। फ्यूचर में ये अमाउंट पड़ी है, इसे प्रेजेंट वैल्यू में ले गए। ये कम क्यों हो गई प्रेजेंट वैल्यू में आके? जैसे ये पहले इतनी थी, ये इतनी क्यों रह गई? क्योंकि हमारे पास ये कहना चाहते हैं कि एक साल पहले जो अमाउंट ये है, ठीक है, वो एक साल बाद इतनी होगी तभी काम चलेगा हमारा। जैसे हम कहते हैं कि अगर पहले दस रुपए हम लगाते थे, ठीक है, पहले दस रुपए हम लगाते थे तो हमें मान लो यहाँ पे दस मान लो कि हमें दस कैंडीज मिल जाती थी, ठीक है ना, दस रुपए लगाते थे तो दस कैंडीज मिल जाती थी। बट आज के वक्त में मुझे सौ रुपए लगाने होंगे तब जाके मुझे दस कैंडीज मिलेंगी, ठीक है ना। पहले मैं दस रुपए लगाता था तो दस कैंडीज मिलती थी, बट आज सौ रुपए लगाऊंगा तब जाके दस कैंडीज मुझे मिलेंगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये नाइन्टी प्लस क्यों हुआ? महंगाई के कारण, ठीक है ना, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ रही है, मनी वैल्यू डिक्रीज हो रही है, उसकी वजह से ये नाइन्टी रुपीज यहाँ पे बढ़ गई, ठीक है ना। तो मुझे इतने रुपए अब खर्च करने पड़ेंगे तभी सेम चीज मिलेगी, वरना नहीं मिलेगी। तो इसी तरह ये अमाउंट जो हमारे पास दी गई है ये इक्वल है, बट इनकी फर्क इनका इसलिए आया क्योंकि महंगाई में फर्क आ गया, ठीक है ना, रुपए की वैल्यू में फर्क आ गया।
तो इस वीडियो में बस इतना ही करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले जाकर लाल बटन को दबाइए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाकर हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले पाइए।